Hello and welcome to our YouTube channel that is TalkingOnTech. So friend, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे हम लोग अपने पेन ड्राइव को बूटेबल बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कैसे हम लोग अपने पेन ड्राइव को बूटेबल बना सकते हैं, कैसे हम लोग उसमें किसी भी Operating System को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने पेन ड्राइव में। तो आज की वीडियो में मैं इस चीज़ के बारे में बताऊंगा डिस्क्रिप्टली। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिए। तो चलिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको क्या आपको टाइप करना है ये बताते हैं, और कहाँ से आपको जो है आपको बूटेबल पेन ड्राइव करने के लिए आपको कौन से आईएसओ फाइल की ज़रूरत पड़ेगी, कौन सी वेबसाइट की ज़रूरत पड़ेगी और, और आपको कौन सा एप्लीकेशन लगेगा। तो चलिए सबसे पहले आपको यहाँ पे टाइप करना है यूनिवर्सल यूएसबी इंस्टॉलर, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह से। तो सबसे फर्स्ट वाला लिंक में आपको आ जाना है और इसके बाद आपको यहाँ से इसे डाउनलोड कर लेना है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे है डाउनलोड यू यू आई, ठीक है, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से ये जो है एप्लीकेशन मिल जाएगा। उसके बाद आपको एप्लीकेशन को ओपन करना है और ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ सिलेक्ट करना है, जैसे कि देख सकते हैं आप लोग।
और यहाँ पे आपको सबसे फर्स्ट स्टेप में सिलेक्ट करना है कौन सा Operating System आप अपने यूएसबी में डालना चाहते हैं। तो सबसे पहले चलिए हम लोग यहाँ पे इसे सिलेक्ट कर लेते हैं विंडोज़ सेवन। हम लोग यहाँ पे विंडोज़ सेवन डालना चाहते हैं। उसके बाद आपको सेकंड स्टेप में ओपन करना है और यहाँ से आपको आईएसओ फाइल को डालना है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं आईएसओ फाइल जो है हमारा यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए हैं ऑलरेडी। आपको यहाँ पे आईएसओ फाइल मिल जाएगा। अगर आप लोग आईएसओ फाइल चाहते हैं तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे वेबसाइट दे दूँगा लिंक कि कौन से आईएसओ फाइल का जो वेबसाइट है बेस्ट है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे सेकंड स्टेप में आईएसओ फाइल सिलेक्ट कर लेना है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट आईएसओ फाइल होता है किसी भी Operating System को इंस्टॉल करने के लिए, बूटेबल पेन ड्राइव बनाने के लिए। उसके बाद आपको थर्ड ऑप्शन जो स्टेप है उसमें आपको सिलेक्ट कर लेना है कि कौन से लोकेशन में जो है आपका पेन ड्राइव लगा हुआ है, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ड्राइव ई सिलेक्टेड, ठीक है। तो ड्राइव ई सिलेक्टेड है तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है कि आपका जो स्टोरेज है कितना स्टोरेज है, ठीक है। तो आपका स्टोरेज आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे जो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से क्रिएट कर देना है। उसको क्रिएट करने के बाद आपको यस पे सिंपली प्रेस कर देना है।
उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा प्रोसेस कंप्लीट होगा थोड़ा देर में। तब तक के लिए हम लोग इस वीडियो को थोड़ा पॉज कर देंगे ताकि वीडियो हमारा ज़्यादा लंबा ना हो जाए। और आप देख सकते हैं फाइनली हमारा जो है ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया है। और उसके बाद आपको इसको सिंपली क्लोज़ कर देना है। और क्लोज़ करने के बाद आप देख सकते हैं जो हमारा जो ड्राइव था यूएसबी, ये देख सकते हैं हमारा U U I E drive हमारा यहाँ पे ये कंप्लीट हो चुका है।
अब ये जो हमारा पेन ड्राइव है, पेन ड्राइव बिल्कुल रेडी है हम लोगों को Operating system install करने के लिए। अब Operating system install कैसे करना है मैं इस वीडियो का लिंक दे दूंगा इसमें, सो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा उस वीडियो का लिंक। इस वीडियो में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर चुका है कि कैसे Operating system को इंस्टॉल करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू, कीप वॉचिंग।